नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PRACTICALTECHNICIAN चैनल में। आई होप आप सब लोग बढ़िया होंगे और डेली कुछ ना कुछ नया सीख रहे होंगे अपने काम को बेहतर बनाने के लिए, जिससे कि आप अपने फील्ड्स में अपना बेस्ट दे पाएँ। तो इसी आशा के साथ इस वीडियो को भी स्टार्ट करते हैं और इस वीडियो का टॉपिक है या इस वीडियो में आप देखने वाले हैं कि किस तरीके से कंडेंसर की जो लीकेज है उसको रोका जा सकता है, कौन सी मेथड होती है, किस तरीके के इक्विपमेंट यूज़ किए जाते हैं और कितनी आसानी से और कितनी जल्दी आप कंडेंसर की लीकेज रोक सकते हैं इस मेथड से आप देखेंगे इस वीडियो के अंदर। बहुत आसान सा मेथड है, आप आसानी से कर सकते हैं इस वीडियो को देखने के बाद। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर वॉच करिएगा। तो आपको पता है कंडेंसर के अंदर ट्यूब्स होती हैं, कॉपर ट्यूब्स, जिसके अंदर पानी रन करता है। तो जो ट्यूब्स हैं अगर काफ़ी लंबे समय से यूज़ में आ रखी हैं और इसमें जब रस्ट जम जाता है या जो प्रेशर है पानी का वो कभी-कभी ज़्यादा हो जाता है, कहीं पर कोई कॉपर ट्यूब पर्ज हो जाती है, जिसके वजह से इसमें लीकेज देखने को आपको मिल सकता है। बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। तो अभी हम बात करेंगे सिर्फ यहाँ पर कि किस तरीके से इसको रोकना है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये सामने साबुन का झाग लगा था, जिसके ऊपर अपने ये नट और बोल्ट दिख रहे हैं जिसके अंदर डाला हुआ है। तो वो वाली जो ट्यूब है वो लीकेज है। अब ये कैसे पता किया हमने, तो आप सिंपल मेथड, एक तो लीक डिटेक्टर होता है, आप उससे पता कर सकते हैं, और एक उससे भी आसान तरीका मैंने आपको पिछले वीडियो में काफ़ी बार बता रखा है, सोप मेथड। यानी कि आप साबुन का झाग बनाइए, सारे जो ट्यूब्स हैं उसके आगे के सरफेस पर जैसे यहाँ पर लगाया हुआ है, आप सामने देख पा रहे हैं, वहाँ पर लगाइए, जिससे कि आपको पता चल जाएगा अगर जो ट्यूब्स लीक होती है वहाँ पर बबल बनता है, यानी कि क्या बनता है, गुब्बारे बनते हैं। उस ट्यूब से क्या होगा, बाहर की तरफ गुब्बारे निकलेंगे, क्योंकि वहाँ से रेफ्रिजरेंट बाहर निकल रहा होगा। तो इस तरीके से सोप मेथड से आप आसानी से लीक पता या लीकेज पता कर सकते हैं किसी भी ट्यूब के अंदर। तो लीकेज जब होती है, आपको पता है अगर कंडेंसर में लीकेज है तो आपको आ, आ, दोनों तरफ के ढक्कन खोलने पड़ेंगे, ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि बिना ढक्कन खोले आपको लीकेज का पता नहीं चलेगा, क्योंकि और चेक भी ज़रूरी है कि आपको कहाँ पर लीकेज है, तभी वहाँ पर आप क्या करोगे, वहाँ पर आप लीकेज को रोक पाओगे। तो आपको सबसे पहले कंडेंसर को खोलना पड़ेगा, दोनों कवर, उसके एंड कवर, स्टार्ट कवर जो होते हैं। उसके बाद आपको सोप मेथड के थ्रू, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा आसान है इसलिए मैं सोप मेथड बता रहा हूँ, अगर उससे ज़्यादा अच्छा इक्विपमेंट आपके पास है तो आप उससे भी कर सकते हैं। उसके थ्रू आप क्या करेंगे, लीक पता करेंगे। साबुन के झाग के थ्रू आसान होता है, आप आसानी से एक मोटा मोटा झाग बनाइए और उसके ऊपर आप इस तरीके से कॉपर ट्यूब का जो आगे का पोर्शन होता है उसके ऊपर ऐसे फेंक के भी देख सकते हैं, जिससे कि क्या होगा, वहाँ पर बबल बनेगा अगर जहाँ पर लीकेज होगा। तो वहाँ पर आप कुछ भी निशान लगाइए, यहाँ वहाँ पर आपको ट्यूब को पता कर लेना है कि कौन सी लीकेज है। उसके बाद आपको दूसरे साइड से भी चेक करना है।
दूसरे साइड से भी चेक करके आपको देखना है कि कहीं और दूसरी जो ट्यूब्स हैं वो लीकेज तो नहीं है, जिससे कि आप एक बार सेटिस्फाई हो जाएंगे कि आपने जो चेक किया है वो कुछ ही ट्यूब्स में आपको लीकेज देखने को मिली है। तो आप वहाँ पर निशान लगाइए, उनको मार्क कीजिए। उसके बाद आप इस तरीके का एक इक्विपमेंट होता है, जैसे कि आप ये देख पा रहे हैं कॉपर का एक मेटल है यहाँ पर, जो कि क्या है कॉपर ट्यूब के साइज़ का ही है, बस थोड़ा सा पीछे की तरफ से बड़ा है। अब क्यों बड़ा है? क्योंकि जब आप आगे की तरफ से इसको ठोकेंगे तो ये अंदर की तरफ जाएगा और पीछे वाला पोर्शन क्या करेगा, बंद कर देगा कॉपर ट्यूब्स को पूरी तरीके से। और ये जो मटेरियल है या मेटल है आपको दोनों तरफ से आ, क्या करना होगा, बंद करना होगा, यानी कि इस वाले साइड से भी और दूसरा वाला जो कंडेंसर का साइड है उस साइड से भी, जिससे क्या होगा आपकी दोनों तरफ से जो कॉपर ट्यूब्स हैं वो प्रॉपर तरीके से बंद हो जाएगी। एक तरफ से करने से नहीं होगा क्योंकि जो लीकेज है वो दूसरी तरफ से आपको देखने को मिल सकती है। आपको पता है जो कॉपर ट्यूब्स होती है वो दोनों तरफ से खुली होती हैं, तो आपको इस तरीके से हैमर के थ्रू उसके ऊपर मारना है और इस तरीके से आपको जो उसका सरफेस है उसके बराबर कर देना है उस मेटल को, जिससे कि एक साइड का आपका ट्यूब आप बंद हो चुका है। इसी तरीके से आपको ये वाला जो मेटल आप सामने देख पा रहे हैं, अब इस तरीके से मैंने झाग भी डाला है, अब यहाँ पर देख पा रहे होंगे लीकेज आपको देखने को मिली, बबल बन रहा है। तो इस तरीके से आप सोप मेथड का यूज़ करते हैं। यहाँ पर हम कस्टमर को दिखा रहे थे कि किस तरीके से लीकेज आपको देखने को मिल रही है। उसके बाद आपने हैमर करना है कुछ इस तरीके से, और ये मेटल पूरी तरीके से खोखला नहीं होता, ये पूरा आपको मेटल जो देखने को मिल रहा है प्रॉपर ऐसा ही होता है, जिससे कि जो क्या होता है एक मजबूती मिलती है। आप लकड़ी का गुटका यूज़ कर सकते हैं, बट आपको पता है पानी में लकड़ी का गुटका कितनी जल्दी आसानी से गलने लग जाता है कुछ टाइम के बाद। अगर आप दूसरा कोई मेटल यूज़ करते हैं, चाहे वो प्लास्टिक हो, सॉरी मेटल नहीं, अगर कोई दूसरा आप प्रोडक्ट यूज़ करते हैं, चाहे वो प्लास्टिक या और कोई चीज़ हो, तो आपको ये ध्यान रखना होगा कि वो जल्दी गले ना, क्योंकि इसमें आपको पता है पानी रन करता है और पानी बहुत ज़्यादा क्या करता है, इफ़ेक्ट डालता है मटेरियल के ऊपर, उसको गला देता है या उसको क्या कर देता है, सड़ जाता है वो, जिसके वजह से क्या होगा कुछ टाइम के बाद आपकी जो ट्यूब्स हैं उसमें वापस से लीकेज देखने को आपको मिलेगा। उसके बाद आपने क्या करना है, जब आपका ये सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा, फिर से आपने सारी ट्यूब्स में एक बार साबुन का झाग मार के देखना है कि वहाँ पर कोई लीकेज तो नहीं है। तो इस तरीके से आप जो कंडेंसर की लीकेज है उसको पूरी तरीके से क्या कर सकते हैं, बंद कर सकते हैं और आपके कंडेंसर फिर से वापस से वर्किंग कंडीशन में आ जाएगा। अब इसके बाद भी एक काम रह जाता है, क्योंकि आपको पता है रेफ्रिजरेंट काफ़ी ज़्यादा उड़ चुका था इसमें से, तो आपको वापस से रेफ्रिजरेंट को चार्ज करना होगा या टॉपअप करना होगा। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं यहाँ पर आर बाईस का एक सिलेंडर आ चुका है, कंपाउंड गेज, चार्जिंग लाइन, तो यहाँ पर हमें कनेक्शन लगाने हैं और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें टॉपअप कर देंगे। जितना भी रेफ्रिजरेंट इस कंडेंसर के थ्रू अभी जो लीकेज में उड़ा है उसको वापस को हमें डालना पड़ेगा, जिससे कि हमारा जो चिलर है वो अच्छे से रन कर पाए। तो आपने देखा कि किस तरीके से आसानी से आप किसी भी कंडेंसर में इस तरीके के लीकेज को रोक सकते हैं। और ये सेल एंड ट्यूब टाइप के लिए मैंने बताया है। अगर आगे चल के कोई प्रैक्टिकल वीडियो में आपको दूसरे किसी कंडेंसर या और किसी इक्विपमेंट के बारे में हो सके तो मैं बताऊंगा।
बट अभी यहाँ पर आपने देखा सो ये शेल एंड ट्यूब टाइप का कंडेंसर है, सामने आप प्रेशर देख पा रहे हैं, ये स्टैंडिंग प्रेशर है। सक्शन और डिस्चार्ज का करीबन 40 के ऊपर ही है दोनों का। तो इस तरीके से आप किसी भी कंडेंसर का क्या कर सकते हैं, लीकेज को रोक सकते हैं। बहुत आसान मेथड मैंने आपको बताया। आपने सबसे पहले क्या करना है, सोप का यूज करना है लीक चेक करने के लिए, और उस लीक चेक करने के बाद आपने जो मैंने आपको मेटल दिखाया था उस मेटल का यूज़ करके, आ, ये मेटल आपको हार्डवेयर में आसानी से मिल जाएगा। अगर जो साइज़ है आपका ट्यूब्स का उस हिसाब से आपको लेना हो तो आप जाके हार्डवेयर पे जाके ले सकते हैं, और उसका यूज़ आपको अच्छे तरीके से करना है और प्रॉपर और ध्यान रख के आपको उसको हैमर करना है। अगर आप ज़्यादा ज़ोर लगाएंगे या उसमें ज़्यादा क्या करेंगे, ज़्यादा उसको ठोकने की कोशिश करेंगे तो उससे क्या होगा, जो ट्यूब्स हैं उसमें बहुत ज़्यादा असर देखने को मिलेगा और शायद अगल-बगल वाली ट्यूब्स भी लीक हो सकती हैं। तो ये काम करते वक्त आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होता है, क्योंकि जो कॉपर ट्यूब्स होती हैं वो बहुत नाजुक होती हैं। तो उस तरीके का आपको मेटल यूज़ करके उसको प्रॉपर ठोक के वापस से क्या करना है, सोप मेथड के थ्रू लीकेज चेक करनी है और वापस से दोनों जो कवर थे आपके इंड कवर उनको कंडेंसर के लगा के आपको उसके ऊपर गैस चार्ज करनी होगी। गैस चार्ज इसलिए करनी होगी क्योंकि जो और स्टार्टिंग में जो गैस होती है वो आपको पता है लीकेज के वक्त उड़ना स्टार्ट हो जाती है। और ये बहुत आसान भी है और बहुत जल्दी आप इस पर क्या कर सकते हैं, काम कर सकते हैं, जिससे कि आप रेफ्रिजरेंट को भी बचा पाएँ। आपको पता है रेफ्रिजरेंट का कॉस्ट बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए आपको रेफ्रिजरेंट को भी बचाना होता है। इसलिए ये जो तरीका है बहुत ज़्यादा आसान भी है और बहुत इंस्टेंट आप इस सारी चीज़ों को करके वापस से आपके कंडेंसर को वर्किंग कंडीशन में ला सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इस तरीके से जो आपका सिलेंडर है वहाँ पर चार्जिंग लाइन लग चुकी है। एक जो चार्जिंग लाइन है आपको कंडेंसर से कनेक्ट करनी होगी, क्योंकि आपको कंडेंसर के थ्रू क्या करना है, गैस को चार्ज करना है। तो उससे पहले भी मैंने गैस चार्जिंग के ऊपर आपको काफ़ी ज़्यादा वीडियो चैनल पे डाल रखी है, अगर आपको देखना है तो आप जाके ज़रूर देखिएगा। तो ये जो प्लांट है काफ़ी बड़ा है डोमेस्टिक लेवल के हिसाब से, क्योंकि आपको पता है ये सारी चीज़ें इंडस्ट्रियल लेवल पे होती है। तो यहाँ पर जो क्वांटिटी रहती है हर चीज़ की वो डोमेस्टिक के हिसाब से बहुत ज़्यादा रहती है। और कई ऐसे भी व्यूअर्स हैं जो डोमेस्टिक लेवल पे काम करते हैं, बट मैं उनसे ये कहूँगा कि इस काम को भी देखने से आपको थोड़ी बहुत नॉलेज मिलती है। काम चाहे छोटा हो या बड़ा हो कोई बात नहीं है, आपको जहाँ से नॉलेज मिलती है बस आप वहाँ से गेन करते जाएं। क्या पता बाद में जाके आपको इस तरीके का काम भी देखने को मिले या करने को मिले। तो इस तरीके से आपने दो जो चार्जिंग लाइन है उसको कनेक्ट कर लेना है एक सक्शन लाइन से और इन, एक इनलेट पे, जिससे कि एक क्या होगा आपकी रेफ्रिजरेंट जाएगी आपके कंडेंसर की तरफ और सक्शन जो गेज है उस पर आपका शो होगा कि कितने का प्रेशर उसके अंदर जा रहा है। तो ये तो सब सिंपल और बेसिक चीज़ें हैं जो कि आपको पहले से पता होंगी, बट मेन मुद्दा इस वीडियो का ये था कि मैं आपको दिखा पाऊँ कि किस तरीके से जो कंडेंसर है उसकी लीकेज को रोका जा सकता है, क्योंकि कई सारे कमेंट्स आए थे पहले भी किस तरीके से लीकेज को रोका जाता है।
और दोस्तों मैं और एक चीज़ बताना चाहूँगा कि ये वीडियो काफ़ी लंबे समय बाद आ रही है और इसका एक रीज़न ये है कि कई ऐसे टॉपिक्स होते हैं जिसको मैं थ्योरी के माध्यम से नहीं समझा सकता, जिसके लिए मुझे प्रैक्टिकल वीडियो चाहिए होती है। और मैं ये सोचता हूँ कि अगर आप प्रैक्टिकल तौर पे किसी चीज़ को देखते हैं तो आपको बहुत अच्छी तरीके से वो चीज़ें समझ में आती है। इसलिए मेरे चैनल का नाम भी PRACTICALTECHNICIAN है और मैं ज़्यादातर कोशिश ये करता हूँ कि आपको जो वीडियोज़ हैं वो प्रैक्टिकली तौर पे दिखा पाऊँ, जिससे कि आप अच्छे से समझ पाएँ, आपको रटने की ज़रूरत ना पड़े, आपको कहीं पर छापने की ज़रूरत ना पड़े, आप देखें और समझें और उसको अप्लाई कर दें जहाँ पर आपको उस चीज़ को अप्लाई करना है। तो इस तरीके से कनेक्शंस कंप्लीट हो चुके हैं, गैस चार्ज हो चुकी है, यहाँ पर सारी चीज़ें कंप्लीट हो चुकी है। अब जो चिलर है वो रनिंग कंडीशन में आ चुका है। अब अभी आप प्रेशर देखेंगे तो यहाँ पर आप प्रेशर देख सकते हैं, ये रनिंग कंडीशन में है। 25 प्रेशर, 25 पी एस I जी का सेक्शन पे आ रहा था, 144 का आपका डिस्चार्ज पे चल रहा था। तो इस तरीके से जो काम था हमारा वो पूरा हो चुका है। लीकेज जो थी हमने उसको भी रोक दिया, गैस भी चार्ज कर दिया है। अब जो हमारा चिलर है वो रनिंग कंडीशन में आ चुका है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं इसी तरीके की और वीडियोस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।